क्या वैराग्य और ऐश्वर्य विरोधाभासी हैं? हाँ, पर ये विरोधाभासी हैं, विरोधी नहीं हैं। मतलब विरोध का आभास है इसमें, पर सत्य में कोई विरोध नहीं है। सत्य में क्या है? तो ये दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। अगर आप अधिक वैरागी हो, भीतर से अगर आप निस्पृह हो, निर्मोही हो, तो आपके जीवन में अधिक ऐश्वर्य आ सकता है। क्यों ऐसा? उपनिषद में जैसे कहा है कि तेन त्यक्तेन भुंजिताः, जो त्यागी है वही सबसे बड़ा भोगी है। जब आप किसी चीज की आकांक्षा रखते हैं पर उस पर अपनी साइड से कोई आग्रह नहीं रखते हैं, इंसिस्ट नहीं करते हैं, तो स्वयमेव वह चीज आपके पास आने लगती है। यह संसार का, यह प्रकृति का एक नियम है। तो जितना अधिक आंतरिक वैराग्य, उतना अधिक ऐश्वर्य। और उल्टा भी उतना ही सच है। आपके पास जितना ऐश्वर्य होगा उतने आप अधिक वैरागी हो पाओगे, क्योंकि आपके पास आपके जीवन निर्वाह के लिए संपदा है, समृद्धि है। तो अभी एक बार समृद्धि आने के बाद समृद्धि की व्यर्थता भी समझती है। समृद्धि आने के बाद एक लेवल तक की जो समृद्धि होती है, एक स्तर तक की समृद्धि, वह अनिवार्य है। पर उसके बाद हो सकता है आपको लगे कि यह समृद्धि मेरे लिए नहीं, पर जन कल्याण के लिए इसका उपयोग हो। तो ऐश्वर्य आने से भी वैराग्य बढ़ता है। वैराग्य होने से ऐश्वर्य बढ़ सकता है, ऐश्वर्य आने से वैराग्य बढ़ सकता है। हाँ, पर आप ये भी पूछ सकते हैं कि सारे वैरागी तो ऐश्वर्यवान नहीं होते। नहीं, यह भी सत्य है। वैराग्य होना पर साथ में ऐश्वर्य के लिए स्थान रखना अपने मन में और अपने जीवन में, तभी जाकर के ऐश्वर्य आएगा। अगर आपने ऐश्वर्य के लिए कोई स्थान ही नहीं रखा है, अगर कोई श्रमण की भांति, कोई मुनि की भांति आप मात्र एक सादगी भरा जीवन जीना चाहते हैं, तो वह भी ठीक है, वह भी सुंदर है। पर उस प्रकार की अगर आपकी मान्यता है तो आपके जीवन में फिर ऐश्वर्य नहीं आ सकता। ऐश्वर्य के लिए यह जरूरी है कि आप ऐश्वर्य का भी सम्मान करें और आप ऐश्वर्य को भी पाने लायक समझें। वैराग्य की नींव पर अगर ऐश्वर्य की इमारत बनती है तो वो बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है। उस प्रकार का कॉम्बिनेशन हमेशा आपको जीवन में, आंतरिक जीवन में और बाहरी जीवन में, दोनों ही जीवन में निपुण बनाएगा। आप दो सौ परसेंट लाइफ जी पाओगे। प्रणाम।